अगर देश के किसानों की हालत नहीं स्थरी तो आने वाला कल अंधेरे में खो जाएगा ये मप देखना कि अत्याचारी कौन है याद रखना जिन्दा कौमें पांस साल तक कभी इंतजार नहीं करती विरोध प्रदर्शन हमारा हक है ये वरोध प्रदर हमारे संबेदाने कदिकार है और देख लीजे कि सब कुछ शानती पूर्ण तरीके से हो रहा है दायर सहाब कसम से कह रहे है एक नंबर का अपवल दर्जे का कचप का पहलवान है उम्मुलायमवाई किचा के चाटले सली के और बंद करो उसका अपून गाई जे जे गार हो रही है दोटों की माला पेनाए जारी है तुम्रे मुलायमवाई लग रहे ना बिलकुल पहलवान के लगाई बस एक मोकल की तलाश में हूं अथुराम जी दुनिया को बता देंगे के सरकार कैसे और किस की लिए चलाई जाती है आज के बाद दंगल नहीं राजनीती की कुष्टी होगी ताजा तूफान है, सही दिशा मिल गई तो बड़े-बड़े खेमे को खाड़ पेकेगा एक बात याद रखना शेफ मैंने अखाड़ा बदला है टंगल नहीं छोड़ा इमर्जिंसी की सारी तैयारिया हो चुकी है राजनीते में दाउपेश जरूरी जरूर होती है लेकिन सम्विधान के संखिलवार करने का किसी को कोई अधिखार नहीं है यह छोटे बड़े जित्ते भी ओपोजिशन लीडर्स है ना, जस्ट पुट्टे विहाइंड बास अस सून अस पॉस्मिल जिर्णार्य शोलू में बदद सकती है पुजा तो सबको पार्टी बनाना और पार्टी चलाना बहुत मुश्किल है हम महाभारत के अर्जुन है और हुसली का दूसरा नाम मुलायम सिंह यादो उत्तर प्रदेश हाथ से डिकल गया अकराओ है तो वह हुसूलू की हक की जिन्दा को में पाथ सांसा के इंतिजार कभी नहीं करती मेरे दिल कहता है के यह मुलायम आने वाले समय में मुलायम नहीं रहेगा लोग नेता जी के नाम सो जानेगे इसे रहेगा थे जाने प्रदेश जिन्दा रहें झाल